Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग सीखने वाले हैं। तो इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा प्रिंसेस कट ब्लाउज़ चल रहे हैं और आप लोग भी प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे थे, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि हमें प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग बताइए, आप बहुत ही डिटेल में बताते हो, आप बहुत ही अच्छे से बताते हो, तो आप एक बार फिर से हमें डिटेल में बता दीजिएगा प्रिंसेस कट। तो मैं उसका वीडियो लेके आ चुकी हूँ। अगर आप को भी देखना है, सीखना है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही नए नए वीडियोस देखने के लिए, ठीक है। तो चलो यहाँ पर मैं आप आज की इस वीडियो में आपको प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की पेपर में कटिंग करना बताऊंगी, बहुत ही आसानी से, बहुत ही डिटेल में। तो चलो यहाँ पर हम लोग इसको पूरा ओपन कर लेते हैं, जो कि आप लोगों को प्रिंसेस कट ब्लाउज़ इस टाइम पे बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं और ज़्यादा करके अब सभी लोग प्रिंसेस कट ब्लाउज़ ही पहन रहे हैं, तो आप लोग भी बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे हो। तो इसके लिए हमने पेपर लिया है, जो हमारा दो पेज का पेपर होता है, ठीक है। इस तरह से ये ले लिया। अब प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाने के लिए हमको इसकी लेंथ कैसे लेनी होती है, तो लेंथ हमें यहाँ पर इसकी बराबर लेनी होती है। तो फ्रंट और बैक की दोनों की लंबाई जो होती है हमारी बिल्कुल बराबर लेनी होती है, तो इसको बिल्कुल बराबर से फोल्ड कर लेना है। ये देखो दोनों पेज हमारे बिल्कुल नीचे की लंबाई बराबर है। अब लंबाई हमें लेनी कितनी होती है, मतलब बराबर तो लेनी होती है फ्रंट और बैक की, लेकिन इसकी लंबाई हमें लेनी कितनी होती है वो समझते हैं। तो हमें इसकी लंबाई लेनी होती है पूरी, जितना हमें ब्लाउज़ तैयार रखना है उसमें डेढ़ इंच प्लस करके। जैसे कि ये हमारा तेरह इंच है, ये हमारा तैयार होगा साढ़े ग्यारह इंच। तो साढ़े ग्यारह इंच ब्लाउज़ जैसे तैयार करना है उसमें हम डेढ़ इंच पूरा प्लस करके लेंगे तो तेरह इंच आएगा। अब आपको तेरह इंच तैयार रखना है, बारह इंच तैयार रखना है, जितना भी ब्लाउज़ तैयार रखना है उसमें से डेढ़ इंच प्लस करके लेना है। लेकिन ये पेपर है तो इसमें इतनी ही लंबाई आ रही है। अगर आप कपड़े पे कटिंग करोगे तो वहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। पंद्रह इंच रखना है तो उसमें डेढ़ इंच प्लस करके लेना है, मतलब डेढ़ इंच ज़्यादा लेना है, ठीक है। तो जैसे हमने यहाँ से इंची टेप रखा, इसकी लंबाई कैसे निकालना है वो मैंने आपको बता दिया कि जितना ब्लाउज़ आपको तैयार होने के बाद जितनी लंबाई चाहिए उसमें से डेढ़ इंच प्लस करके लेना है और फ्रंट और बैक दोनों को बराबर ही लेना है। हाँ, लेकिन एक चीज़ और बता देती हूँ, जैसे कि हम प्रिंसेस कट ब्लाउज़ दो तरह के होते हैं, एक तो बेल्ट वाला प्रिंसेस कट होता है और एक सिंपल सा प्रिंसेस कट होता है। बेल्ट वाला यानी कि प्रिंसेस कट भी रहता है और नीचे की साइड हमारी बेल्ट भी लगी होती है। लेकिन अगर आप यहाँ पर जैसे बेल्ट के साथ में बना रहे हो तो फिर आपको जो हमारा आगे वाला पल्ला है उसको हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना होगा पीछे वाले पल्ले से। जैसे कि हमें यहाँ पर तैयार चाहिए ग्यारह इंच का ब्लाउज़, तो इसमें हमने डेढ़ इंच प्लस करके लिया दोनों पल्ले को, है ना। तो इस तरह से नहीं, आपको पीछे पल्ले को डेढ़ इंच प्लस करके लेना है और आगे वाले पल्ले को पीछे वाले पल्ले से हाफ इंच बढ़ा के लेना है, क्योंकि फ्रंट पार्ट में हमारा बेल्ट लगेगा और पीछे वाले पल्ले में बेल्ट नहीं होगा। तो अब फ्रंट वाले में हमारा जो बेल्ट होगा, बेल्ट कट होगा, कट होने के बाद फिर से जुड़ेगा तो वहाँ पर हमारा कपड़ा ज़्यादा लगेगा। तो इसलिए हम पीछे वाले पल्ले से आगे वाले पल्ले में हाफ इंच प्लस करके लेते हैं जब हम बेल्ट वाला बना रहे होते हैं। अगर हम सिंपल सा प्रिंसेस कट बना रहे होते हैं तो दोनों को बराबर लेते हैं, ठीक है। तो मैंने ये आपको लंबाई लेना समझा दिया। अब चलो इसको फिर से हम एक बार ऐसे फोल्ड कर लेते हैं, तो ये हमारा चार लेयर में हो जाएगा। बराबर से बिल्कुल ऐसे हमने इसको फोल्ड कर लिया। अब फोल्ड करने के बाद फोल्डेड साइड को हम अपनी साइड को रखेंगे, खुले भाग को दूसरी साइड को, इस तरह से ये हमने रख लिया। लंबाई निकालना हमने सीख लिया है कि लंबाई हमें कैसे निकालनी है। अब यहाँ पर हम बाकी के नाप डालना सीखेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, हमने लंबाई निकाल ली है। अब लंबाई निकालने के बाद हम गले के लिए ढाई इंच पर निशान लगाएंगे। तो इसके लिए देखो यहाँ पर हम ढाई इंच पर एक पॉइंट देंगे। तो गला अगर आपको थोड़ा सा जैसे पतली लेडीज़ का बना रहे हो तो आप दो इंच पे भी लगा सकते हो। अगर आपका गला उतरता है तो भी दो इंच पर लगा सकते हो, वरना आपको ढाई इंच पर गले के लिए निशान लगा लेना है। ये हमने ढाई इंच पर निशान लगाया। अब उसी निशान से नीचे की साइड को लंबाई लेंगे गले की। तो जितना गला आपको तैयार चाहिए आगे वाला गला, ठीक है, आगे वाले गले की बात कर रहे हैं, जितना आपको आगे वाले गला तैयार चाहिए उसमें से हाफ इंच प्लस करके लेना है। जैसे कि यहाँ पर आपको गला तैयार चाहिए साढ़े पाँच इंच, तो यहाँ पर हाफ इंच यानी कि आधा इंच जोड़ लेंगे तो कितना आएगा हमारा, छः इंच आएगा। तो हम यहाँ पर छः इंच तक एक लाइन खींच लेंगे इस तरह से। और फिर इसके बाद यहाँ पर इधर साइड को एक लाइन खींचेंगे। ये हमारा एक बॉक्स हो गया। हाफ इंच पर ऐसे निशान लगाएंगे और यहाँ पर ऐसे हल्की सी गोलाई कर लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर गोलाई कर लिया। ये हो गया हमारा गला। तो देखो I hope आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा। हमने थोड़ा सा डार्क कर दिया है इसको। तो इस तरह से ये हमारा गला हो गया। अब गला का निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम आर्म होल का निशान लगाते हैं, शोल्डर का, सॉरी शोल्डर का। तो कपड़े के बंद भाग से हम पाँच इंच शोल्डर लेते हैं, लेकिन किसी किसी को थोड़ा सा चौड़ा चाहिए होता है तो हम साढ़े पाँच इंच कर लेते हैं शोल्डर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमने यहाँ पर जो निशान लगाया है शोल्डर का, वहीं से हम नीचे की साइड आर्म होल लेते हैं। तो आर्म होल हम उसी के अकॉर्डिंग लेते हैं जैसे कि हमारा जो भी साइज होता है। तो इसका मैंने आर्म होल का बिल्कुल डिटेल में वीडियो बनाया है, तो वो वाला वीडियो ज़रूर देख लेना। मैं लिंक उसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस कमेंट बॉक्स में पिन कर दूँगी, ठीक है। तो यहाँ से हम नीचे की साइड आर्म होल लेंगे, तो आर्म होल हम साइज के अकॉर्डिंग लेते हैं। मान लो यहाँ पर हम छः इंच ले रहे हैं, इस तरह से ये हमने यहाँ पर छः इंच की लाइन खींच दी। अब इधर साइड को एक लाइन खींचेंगे तो ये हमारा बत्तीस साइज़ का ब्लाउज़ है, जैसे कि जो भी साइज़ है उसका हमें चार से डिवाइड करना है और निशान लगाना है। मान लो बत्तीस है तो बत्तीस को हम चार से डिवाइड करेंगे तो आठ आएगा। ये हमने यहाँ पर निशान लगाया। दो इंच यहाँ पर यहाँ पर हमारा जो प्रिंसेस कट होता है, यहाँ पर हमारा मार्जिन में चेंज होता है। जैसे कि हमारे, हम नॉर्मल सा ब्लाउज़ बनाते हैं तो फिर हम दो इंच मार्जिन लेते हैं, लेकिन यहाँ पर हम क्या करेंगे, तीन इंच मार्जिन लेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर पूरा तीन इंच मार्जिन ले लेते हैं इस तरह से। ये हमने यहाँ पर तीन इंच मार्जिन ले लेना है, ठीक है। हमें कपड़े मतलब हमें मार्जिन इसमें देखो, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो कपड़ा जाता है इधर से जाता है, इसलिए हमें लंबाई में ज़्यादा नहीं प्लस करना होता है, हमें मार्जिन में बढ़ाना होता है। तो हमने यहाँ पर तीन इंच मार्जिन ले लिया। अब इसके बाद यहाँ पर हम गोलाई करेंगे अपने आर्म होल पे, तो डेढ़ इंच यहाँ से ऐसे लाइन खींचेंगे और हाफ इंच अंदर की साइड एक पॉइंट देंगे। ये हमने डेढ़ इंच पर लाइन खींचा और बस ये हम डेढ़ इंच लाइन वाले पॉइंट से ऐसे लाइन गोलाई कर लेंगे और हाफ इंच अंदर वाले इस तरह से पॉइंट से गोलाई कर लेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड कमर का नाप डालेंगे। तो कमर का नाप यहाँ पर हम डाल रहे हैं, जो भी आपका कमर साइज है उसे चार से डिवाइड करके यहाँ पर निशान लगाना है। इसके बाद यहाँ पर भी हमें तीन इंच मार्जिन ले लेना है। तीन इंच तो यहाँ पर ज़रूरी ही होता है, क्योंकि जो हमारा नीचे की साइड से कपड़ा जाता है ना वो ज़्यादा ही जाता है। ऊपर तो थोड़ा आप कम भी कर लोगे, ढाई भी ले लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन नीचे की साइड आपको पूरा तीन इंच मार्जिन लेना है। अब हम इन निशानों को ऐसे मिला देंगे और इसको भी ऐसे मिला देंगे। ये हमने यहाँ पर मिला दिया, ठीक है। अब चलो यहाँ पर हमने इतना निशान डाल लिया, फिटिंग डाल लिया, अपना आर्म होल पे गोलाई कर लिया, गले पे भी निशान डाल दिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट का निशान डालना होता है। तो कपड़े के बंद भाग से हम तीन इंच लेते हैं और साढ़े तीन इंच भी लेते हैं और चार इंच भी लेते हैं। तो ये हम साइज के अकॉर्डिंग लेते हैं। अगर आप तीस साइज़ से कम का ब्लाउज़ बना रहे हो तो आप तीन इंच लीजिएगा, और अगर तीस से चालीस के बीच में बना रहे हो तो साढ़े तीन इंच लीजिएगा ये पॉइंट। और अगर तीस से चालीस के ऊपर नहीं, चालीस से ऊपर बना रहे हो तो आपको यहाँ पर चार इंच लेना है, ठीक है। तो ये पॉइंट मैंने आपको बता दिया कि किस साइज में कितना लेना है। तो मान लो ये हमारा बत्तीस का है तो हम यहाँ पर साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे। ये हमने साढ़े तीन इंच पर निशान लगा दिया, ये वाला पॉइंट हम ले रहे हैं, ठीक है। अब यहीं से हम अंदर की साइड एक डेढ़ इंच पर पॉइंट लगा देंगे। ये हमने डेढ़ इंच पर पॉइंट लगा दिया। तो हमने दो पॉइंट लगाया, एक इस वाले पॉइंट को हमने लगाया साइज़ के अकॉर्डिंग साढ़े तीन इंच पर, और उससे हमने डेढ़ इंच इधर लगा दिया। तो आप जो भी निशान लगा रहे हो उससे हमें इधर डेढ़ इंच बढ़ा के एक पॉइंट दे देना है। आप चलो इधर छोड़ देना है।
अब इतना छोड़ने के बाद ऊपर से हम इंची टेप रखेंगे, नीचे की साइड बस्ट बस्ट पॉइंट डालेंगे। तो जो भी आपका बस्ट पॉइंट हो वो निशान लगा दीजिएगा। बत्तीस साइज़ के लिए हम यहाँ पर नौ इंच पर पॉइंट डालेंगे। ये हमने नौ इंच पर पॉइंट डाला। अब इसी पॉइंट से हम यहाँ पर इस तरह से ये पॉइंट और ये पॉइंट मिला देंगे। ये जो हमने आर्म होल के लिए गोलाई के लिए निशान लगाया था ना डेढ़ इंच, उसी पॉइंट से लेंगे और ये वाले पॉइंट को, बस्ट पॉइंट को और ये वाले पॉइंट को ऐसे मिला देंगे। तो ये हमारा प्रिंसेस कट का सेप हो गया। आप देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ढाई इंच ऊपर निशान लगाएँगे। ये हमने ढाई इंच ऊपर निशान लगाया। अब इसी निशान से ऐसे इस वाले पॉइंट को ऐसे हल्का सा कर्व देते हुए यहाँ पर मिला देना है। तो ये इतना हमारा कपड़ा कट होके चला जाएगा, इसीलिए हमने यहाँ पर पूरा तीन इंच प्लस करके लिया है, जिससे कि यहाँ पर हमारा ये कटिंग वाला कपड़ा भी एडजस्ट हो जाए और जो मार्जिन में भी लगेगा वो हो जाए और इधर थोड़ा सा कपड़ा छूटा हुआ भी रहे। तो इस तरह से हमने सारे निशान लगा लिया है। अब हम इसकी ऐसे ही पूरी कटिंग कर लेंगे। तो चलो इसे हम कट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने बाहर वाले निशानों से कटिंग कर लिया है। जो हमने हाफ इंच अंदर के साइड डाउन किया था उसे कट नहीं किया है और ना ही अपना जो जो प्रिंसेस कट का निशान लगाया है उसे कट किया है। तो इसे कब कट करना है, तो चलो इसको पहले साइड में रखते हैं, इसको पूरा ओपन कर लेते हैं। जो पीछे का पल्ला है उसको हटा देते हैं, आगे के पल्ले को फिर से ऐसे ही फोल्ड कर लेते हैं। अब फोल्ड करने के बाद ये जो हाफ इंच हमारा डाउन है इसे कट कर देते हैं और जो प्रिंसेस कट का निशान हमने जैसे लगाया है इसे भी कट कर लेते हैं। तो चलो इसे कट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर लिया, आर्म होल की भी कटिंग कर लिया है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। अब इसको पूरा ओपन कर लेते हैं। अगर आपको आगे वाले पल्ले में हुक वगैरह लगाना है तो इसको भी हम सेंटर से कट कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारी फिर हुक पट्टी और आई पट्टी लगेगी। लेकिन अगर आपको पीछे वाले पल्ले में हुक वगैरह लगाना है तो फिर यहाँ पर आपको कटिंग नहीं करनी है। प्रिंसेस कट का ब्लाउज़ जो होता है ज़्यादा करके बैक साइड में हमारे हुक रहते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा मतलब लुक देता है, अच्छा लुक देता है। अगर आप आगे भी लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, बहुत से ब्लाउज़ों में लगे भी होते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है, वो भी बहुत अच्छा लुक आता है, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है कि आप पीछे वाला हुक पहनना चाहते हो या फिर आगे वाले हुक, आगे फ्रंट पार्ट में हुक लगाना चाहते हो ना। तो चलो इस तरह से ये हमने यहाँ पर प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग करना सीख लिया है। अब पीछे के पल्ले में क्या करना होता है, यहाँ पर बस इसकी लंबाई गले की बढ़ा देनी है और डॉट के निशान लगा देना है, जैसे हम नॉर्मल से ब्लाउज़ में लगाते हैं। तो इस तरह से ये हमारे फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। स्लीव्स की कटिंग करना मैंने पिछले वीडियो में बताया था पेपर में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। तो चलो मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।